असलाम अलेकुम फ्रेंज आएकेदा रेसिपी में आप सबका स्वागत है आज हम बनाएंगे डीप रैखेट आप इसे चाई के सापने भी खा सकते हैं बच्चों को टीपिन में भी दे सकते हैं और घर में हफ्ता भर भी इसको रखतर खा सकते हैं यह बहुती आसान तरीके से बनता है आएए देखते हैं किस तरीके से बनाया जाता है कि सबसे पहले बावल में मैं डालूँगी एक अंडा अभी मैं इसमें डालूँगी पचास गिराम शक्कर पिसी हुई अभी हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे देखिए आंड़ा और शकर अच्छे से मिक्स हो चुका है अभी मैं इसमें दालूंगी आधा कप दूद दूद को भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे अभी मैं इसमें दालूंगी तंब नाantes दाला मईदे का आठा आठे को मैंने चान कर ले ली थी अभी हम इसमें दालेंगे आधा चमच बेकिंग पाउडर अब पाउ चमच दालेंगे बेकिंग सोडा और दालूंगे एक चमच वैनिला एसेंस अब इन सारी चीज़ को हम अच्छे से निक्स करेंगे देखिए अच्छे से मिक्स हो चुका है अब हम इसको हाथों से गुन देंगे यह आटा गुनकर हो चुका है अब यह मैं हाथों में थोड़ा सा तेल लगाकर थोड़ा सा आटा ले लूँगी और इसे बोल करूंगी देखिए हमें इस तरीके से गोल करना है और चाकू से हमें बीच में ऐसा कट लगाएंगे सिर्फ हलका सा हमें कट लगाना है और हमें गोले छोटे ही बनाना है तक यह तलने के बाद में बड़ी साइस के हो जाएंगे अभी इसको में प्लेट में रब दूँगी इसी तरह हम सारे गोले को बनाएंगे सारे आटे को गोला बनाकर कटला आकर हो चुका है अब हम इसे प्राइ करेंगे देखें कड़ाई में मैंने तेल तलकर गरम होने के लिए पहले से ही रख दी थी तेल गरम हो चुका है अभी मैं इसको दाल जूँगी तेल एकदम जादा गरम नहीं चाहिए हल्का खुलकुवा चाहिए था अब हम इसको हल्का सुनेरा होने तक के फ्राइ करेंगे देखें इस साइज में बड़े हो चुके हैं हमें वारिक गयस पर ही इसे फ्राइ करना है और चमा से हिलाता ही नहीं से रहना है प्टाके चाल के लाल में और अच्छे से पकतो एगा प्रारिक पर से नहीं करना है नहीं तो यह उपर से लाल हो जाएंगे और अंदर से कच्छे रहे जाएंगे देखिए चारों तरफ से अच्छे से लाल हो चुके हैं अब है मैं इसको निकाल दूंगी हूँ बन कर दूंगी देखिए मैं आपको दिखाती हूँ यह कितने कुर्कुरे हैं और अभी मैं आपको दिखाऊंगी अंदर से कितने सॉफ्ट बने हैं यह देखिए यह उपर से कुर्कुरे और अंदर से सॉफ्ट है देखे माशालला डीप राइक केक बनकर तयार हो चुके हैं वीडियो पसंद आए तो शेर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट में जरूर बतना डीप राइक कैक कैसे बने अल्ला हाफेज